हलो मैं दियर स्टुडेंट, गुद मॉनिंग, गुद नून, गुद इबनिंग, whatever you are connected feeling with this, मुझे आसा इने पुड़ विश्वास है कि आप स्वास्त होंगे, आप अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे, और सा साथ में अपनी पढ़ाई को सुचार रूप से जारी क होंगे, मैं दियर स्टुडेंट आप दे नाइन्थ क्लास, आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में बाइलोजी का एक टॉपिक उठाएंगे, जिसमें जो है, एन्सियाटी में एनिमल टीसू पढ़ना है, तो इस पार्ट में हम लोग एनिमल टीसू के बारे में बात और मैं डियर स्टुडेंट इस बात को हम लोग सीखेंगे, कि एक्चली में बाइलोजी को एन्सियाटी से कैसे पढ़ा जाता है, तो बिना टाइम किलकी है, आप रेडियो हो जाए, अपने कॉपी और पेन के साथ, आपका इस चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत हैं, आप इस चैनल पे शुरू करते हैं, तो इन्मल टिसू के बारे में, क्या कह रही है, एन्सियाटी, एन्सियाटी लाइन बाइन पढ़ेंगे, कॉंसेट को क्लियर करेंगे, तो लेट से स्टार्ट, लिका हुआ है, वेन वी ब्रीध, वी कन एक्चली फील दा मुमेंट आप आप तो सभी लोग मेरे साथ लंबी सांस लेंगे, और जब हम लोग सांस लेते हैं, ब्रीध करते हैं, एक्चली में ब्रीधिंग क्या है, एक प्रकासे गैसियस एक्चेंज है, जिसके अंदर बाहर की जो हवा है, एयर है, वो हमारे लंग्स में, फेफडे में बरती है, और तो जब हम लोग ब्रीधिंग करते हैं, तो हमारे chest cavity का motion होता है, moment होता है, जैसे बाबा राम देय योगा में बताते हैं, कापाले बात करने के लिए, लंबी सांस लिजिए और छोड़िए, तो जिससे क्या होता है, हमारे chest का moment होता है, तो NCRT बोलते हैं, कि how do these body parts move, यह body parts में कैसे moment होता है, इसको समझना है, and for this, we have specialized cells, called as muscle cells, तो इस motion के लिए, जो chest का motion हो रहा है, इस motion के लिए, हमारे body के अंदर muscle cells हैं, और इन muscle cells के contraction and relaxation से यह motion संभव है, तो NCRT लिखती है, the contraction and the relaxation of these cells result into the moment, तो यहां पर एक सवाल बन जाता है, क्या, कि contraction and relaxation, किसके contraction and relaxation थे, तो contraction and relaxation होता है, किसका, muscle cells का, तो muscular cell की वज़ा से, हमारी body के अंदर क्या होता है, motion होता है, अब इस muscular cell की या muscular tissue की जो जगह है, place है, कहां-कहां यह location located है, तो इसमें NCRT एक figure यहां पर दिखा रहा है, कि एक stomach बना है, तो इस stomach के अंदर, जो stomach की यह जो wall है, wall के अंदर जो है, जो lower layer है, उस lower layer का हम लोग section काट करके देखते हैं, तो इस section में यहां पर present होता है, क्या लिखा हुआ है, there is the smooth muscle fibers, और 이 smooth muscle fibers का यह structure है, smooth muscles fiber के अंदर क्या होता है, एक muscle cells है, जिसके अंदर क्या होता है, nucleus होता है, और यह इसका जो shape है, जो इसका आकार है, वो कैसा होता है, spindle shape होता है, तो इस पूरे परग्राफ से हम लोग ये सीखे कि मोशन किस सेल्स की वज़ा से होता है मोमेंट किस सेल्स की वज़ा से होता है तो याद रखना है कि मोशन और मोमेंट जो है मसल सेल्स की वज़ा से होता है और मसल सेल्स का जो सेफ होता है वो कैसा होता है spindle safe होता है muscle एक cells है muscle क्या है? cells है आईए अगले paragraph पे हम लोग NCRT के अगले paragraph पे बढ़ते हैं क्या लिख रहा है? during breathing we inhale oxygen जैसा कि हमने कहा inhalation का मतलब क्या होता है? air को बाहर निकालना air को बाहर sorry, inhale का मतलब होता है inhale, in मतलब अंदर लेना तो oxygen को अंदर लेना where does this oxygen go? अब यह समझना है कि जब हम अंदर oxygen लेते हैं तो वो कहां पे जाती है तो लिखा हुए आगे कि it is absorbed in the lungs and then it transported to all the body cells through the blood तो यह lungs में पहुंचती है और lungs में पहुंचने के बाद blood के अंदर enter करती है और जहां से यह cells के अंदर जो है पहुंचाती है आब समझना है कि oxygen cells को oxygen की ज़रुरत क्यों है the function of the mitochondria we studied earlier provide the clue this question तो हम लोग cell के अंदर पढ़े हुए हैं कि mitochondria होती है और जहां पे actual जो food का जो है decomposition होता है और जहां से large amount में energy का release होता है तो यह जो decomposition reaction है only it will takes place into the mitochondria in the presence of oxygen आगे बढ़ते हैं the function of mitochondria we studied earlier provide the clue this question तो हम लोग mitochondria पढ़े हुए है जहां पर की energy जो है release होती है और ATP की synthesis होती है blood flows and carries various substances from one part of the body to the other for example it carries the oxygen and the food to all cells it also collects the waste from the all parts of the body and carries them to the liver and kidney for the disposal तो यहां पर एक बहुती important line यहां पर लिखी है my dear student इसको आप क्या करेंगे इसको आप underline करेंगे कि blood का function क्या है what is the function you can write down the question into your copy what are the functions of the blood this is very important question तो कहरा है कि blood जो क्या करता है carries करता है blood flows and carries various substances from one part of the body to the other पहला question पहला point है पहला answer है कि blood blood vessels के अंदर flow करेगा और वो blood जो है different types के सवस्टान्स को एक जगां से दूसरी जगां body के अंदर करता है जैसे कि वो oxygen को carry करेगा वो food को carry करेगा और साथ-साथ में waste जो oxidation process के द्वारा जो है waste जो बना होता है body parts के अंदर उसको वो blood collect करता है और body से बाहर करता है with the help of liver and kidney यानि वो blood जो है waste को liver में लेके जाएगा और kidney में लेके जाएगा जहां पे liver और kidney के द्वारा waste का disposal होता है so this is the function of the blood then blood and the muscles are both the example of tissue found in our body इसका मतलब यह हुआ कि जो muscles है और blood है blood और muscles दोनों ही example है किसके tissue के on the basis of the functions they perform we can think the different types of the animal tissue now the NCRT अब divide कर रहे है कि कितने type के animal tissues होते है तो mainly जो animal tissues है वो four types के animal tissues होते है बोड़ी के अंदर कितने types के? four types के तो आप अपने notes में लिख सकते हैं पहला जो tissue है वो है epithelial tissue दूसरा है क्या connective tissue तीसरा है क्या muscular tissue और चौथा क्या है nervous tissue तो फिर से याद रखेंगे कौन-कौन से tissue है तो epithelial, connective, muscular and nervous इसको short form में हम लोग लिख सकते हैं कि types of tissue को short form में हम लिख सकते हैं कितने types के tissue तो four types के एक हो गया N एक हो गया M एक हो गया C एक हो गया E NMC NMCE N stand for nervous tissue N stand for nervous tissue M stand for muscular tissue कितना कौन सा? muscular tissue C stand for connective tissue C stand for connective tissue and E stand for epithelial tissue तो यह याद करने के लिए मैंने एक phrase बना दिया और इसके base पे आप types of tissues को learn कर सकते हैं और that is what? NMCE तो यह चार types के हमारे पास tissue हैं जैसे जैसे NCRT describe कर रही है वैसे वैसे हम लोग NCRT के line by line को clear करेंगे I am my dear student आपको यदि यह वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप मन से आगे पढ़ें पूरी वीडियो को देखें concept को clear करें और अपने दोस्तों के बीच में भी इस प्रकार के mission को support करने के लिए इस वीडियो को share और subscribe भी करें तो हमारे पास जो है 4 types के tissue होगे NCRT के अंसार one by one हम लोग पढ़ेंगे तो पहला यहां पे जो tissue mentioned है और उसका नाम के है that is the epithelial tissue तो पहली heading आप लगा लेंगे अपने copy में and that is what epithelial tissue epithelial tissue epithelial tissue इपी का मतलब क्या होता है वावू तो इपी का मतलब होता है ऊपर ऊपर इपी का मतलब क्या होता है ऊपर थीलियल का मतलब होता है कवरिंग तो ऊपर की बाडी कैवटी के अंदर जो भी कवरिंग है बाडी के ऊपर जो भी कवरिंग है वो किसकी बनी होगी एपी थीलियल टी तो EP का मतलब हो गया ऊपर, थीलियल का मतलब हो गया क्या? टीसू. तो इसको एक प्रकास से हम लोग covering टीसू के नाम से भी जानते हैं. क्या कहते हैं? So we are calling as a covering tissue. आएए देखते हैं, NCRT क्या करती है? तो यहाँ पे लिखा हुआ है, the covering और protective tissue into the animal body are epithelial tissues. तो med year student आप underline कर लेंगे, अपने notebook में लिख लेंगे कि इसको covering tissue या फिर इसको protective tissue के नाम से भी जाना जाता है. क्या नाम जाना जाता है? covering tissue या फिर इसको protective tissue के नाम से भी आप पुकार सकते हैं. तो epithelial tissue को covering tissue या फिर protective tissue कहते हैं. epithelial covers the most organ and the cavity within the body. यानि जो organ के उपर की जो covering है, जैसे माली जे आपकी body है, तो body जो है, वो चारों तरफ से body की covering होती है body के उपर, और इस body के उपर की covering को क्या बोलते हैं? skin बोलते हैं. क्या बोलते हैं? बोलो जलते हैं. तो yes, skin बोलते हैं. तो skin क्या है? covering है. किसकी covering है? तो it is the covering of the epithelial tissue. यह किसकी बनी है? epithelial tissue की बनी है. दूसरी चीज बॉड़ी कैवेटी. बॉड़ी कैवेटी, आपको समझना है, कि बॉड़ी के अंदर जो है, various types के body cavity, बॉड़ी के अंदर various types के spaces and gaps हैं. तो in body cavities के अंदर के जो lining है, समझेंगे, इस body cavity के अंदर के जो lining है, यह किसकी बनी है? तो यह बनी है epithelial tissue की. किसकी बनी है? epithelial tissue की. तो कहाँ-कहाँ epithelial tissue होगा, इस चीज को हम लोग को समझके चलना है. जल्दी बाजी एक्तम नहीं करना, यदि आप बायो में जल्दी बाजी करेंगे, या short note बनाएंगे, या quick note बनाएंगे, तो इससे हमको फायदा नहीं होना है. खास करके जो student medical science के preparation कर रहे हैं, उनके लिए biology line by line पढ़ना और biology के concept को build up करना बहुती नितान्त जरूरी है. क्योंकि physics और chemistry आपको selection दिलाती है, selection दिलाएगी, लेकिन biology में यदि ये question गलत हो गया, तो आपका selection रुख सकता है, बाहर चले जाएंगे. तो इसलिए biology is very important subject for the medical science student. ओके, so epithelial जो tissue है, वो कहां पे होगा? body organ के covering पे होगा, और साथ साथ में cavity के अंदर होगा. It also forms the barrier to keep the different body system separate, यानि दो organ के बीच में. अब एक चीज़ को समझना, यदि माली जी ये दो organ है, two organ है, जैसे liver है, kidney है, या lungs है, या heart है, तो इनके बीच में ये जो है, एक separation create करती है, और ये जो separation किसका होगा, तो it will be of the epithelial tissue. तो एक माली जी एक organ ये है, एक दूसरा organ ये है, तो इन दो organ के बीच में जो separation हो रहा है, वो किसकी वज़े से हो रहा है? तो अब आपको देखिए, यही सवाल पूछा जाता है, कि कहां कहां पे epithelial tissue प्रजेंट होगा? तो heading लगा लेंगे, site और location of epithelial tissue. कहां कहां पे epithelial tissue होगा? तो anxiety के अंशार, पहला कहां पे बहुँ? इसकिन, पहला कहां है, इसकिन, दूसरे कहां है, lining of blood vessels, lining of blood vessels, इसका क्या मतलब है? एक एक चीज़ को समझेंगे हम लोग, जल्दी बाची एक दम नहीं है, एक paragraph एक दिन में clear करिए, लेकिन बढ़ियां डंसिक करी, lining of blood vessels, दूसरे है, lining of mouth cavity, lining of, lining of mouth cavity, mouth, sorry, this is M-O-U-T-H, mouth cavity, lining of mouth cavity, इसके बाद क्या है? that is the lungs, L-O-L-I, lungs, L-O-L-I, L-O-L-I, और पांचमा जगह बता रहा है कहां पर, kidney tubules, kidney tubules, तो मेरे साथ याद रखेंगे, skin में है, blood vessels में है, blood vessels में है, साथ साथ में, mouth cavity में है, lungs में है, kidney में, तो कहां कहां याद रखना है? आपको blood vessels, याद रखें, blood vessels, blood vessels, blood vessels, skin, mouth cavity, lungs, L-O-L-I, and the kidney tubules, ठीक है? तो यहाँ पर जो है, at these places, there will be the presence of the epithelial tissue, अब यहाँ पर हमको यह समयना है, है, heading लगा लेंगे, क्या characteristics of, characteristics of, cells of epithelial tissue, cells of epithelial tissue, क्या characteristics है, epithelial tissue के, cells की, तो सबसे पहले इसमें लिखा है, कि epithelial tissue cells are tightly packed and forms the continuous seed, यानि यह जो cells हैं, इनके बीच में यह tightly packed होंगे, इनके बीच में इस तरीके से, इनके बीच में बहुत ही less या no gap होगा, यह जो है cells हैं, और इन cells के बीच में बहुत ही small tightly packed होंगे, और इनके बीच में कोई भी gaps नहीं होगा, यह continuous seed के form में, एक जिसे देखें, seat बन गई, तो एक continuous seed के form में formation करते हैं, तो पहला हम लोग characteristics में लिखेंगे क्या, कि इनके यह tightly packed होती हैं, tightly packed होती हैं, दूसरा हम लोग इसमें लिखेंगे, कि यह seat like structure बनाती है, seat like structure बनाती है, तीसरा point आपको यह समझना है, इसमें, कि they have only small amount of cementing material between them and almost no intercellular space, तो इनके बीच में जो cementing material है, यानि दो जो cells को जोडने वाली सबस्टान्स है, इनके बीच में बहुत ही कम है, और साथ साथ में क्या है, कि इनके बीच में intercellular space एकदम नहीं या zero के बराबर है, क्या है, नहीं या फिर zero के बराबर है, तो यह tightly packed है, continuous seat बनाती है, साथ साथ में इनके less cementing material है, less cementing material है, और चौधा point याद रखना है क्या, कि इनके बीच में low, no intercellular space है, इनके बीच में no intercellular space है, इनके बीच में कोई भी intercellular space नहीं है, these are the characteristics of the cells of epithelial tissue, याद रखेंगे, यह सारी चीज़ें, epithelial tissue कहाँ पर पाय जाएगा, epithelial tissue की location क्या है, epithelial tissue के अंदर जो cells है, उनकी क्या characteristics है, यह सारी चीज़ें आप से पूछी जाएंगे, epithelial tissue के क्या types है, उनकी भी बात करना है, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास है characteristics, so obviously anything entering or leaving the body must cross the least one layer of the epithelial, इसका कैनिक मखलब है कि यदी कोई भी सबस्टांस इस body से, यानि body के बाहर से, यदी body के अंदर आ रहा है, या आना चाह रहा है, तो उसको कम से कम, एक यकम से कम, एक epithelial layer से, at least one epithelial layer से cross करना पड़ेगा, at least one epithelial layer से cross करना पड़ेगा, इसका मटलब क्या हुआ कि as the result, the permeability of the cells of the various epithelial, play an important, यान पर देखेंगे, obviously, anything entering or leaving the body, must cross at least one layer of the epithelial, as a result, permeability of the cells of the various epithelial, play an important role in regulating the exchange of the materials, between the body and the external environment, and also between the different parts of the body, so this line is very important, क्याल important है, किस point से important है, कि यदी कोई भी सभस्टान्स बाहर से अंदर बाड़ी के, बाहर से यदी अंदर आना चाहता है, तो कम से कम उसको epithelial layer से cross करना पड़ेगा, और चाहे वो एक हो सकती है, या एक से ज़्यादा हो सकती है, इसका मतलब क्या होगा वो कि transportation के case में, transportation के अंदर epithelial का बहुत ही बड़ा important role है, epithelial tissue का काम क्या है, तो यह covering है, यह protection है, और साथ साथ में क्या करती हैं, तो transportation का भी काम कराती हैं, so regardless of the type, all epithelium is usually separated from the underlying tissue, by the extracellular fibrous basement layer, इसका मतलब क्या कहा रहा है कि, किसी भी प्रकार का यदि epithelial tissue है, तो इस epithelial tissue के, जैसे मालेजे यह epithelial tissue है, तो इस epithelial tissue के base में, यह layer होगी, इसको बोलते हैं basement, क्या बोलते हैं, underlying extracellular fibrous basement membrane, तो यह जो है, चाहे किसी भी प्रकार का epithelial tissue हो, चाहे किसी भी प्रकार का epithelial tissue हो, इस epithelial tissue के नीचे, fibrous basement होगा, और इस fibrous basement की थीकनेस अलग-अलग tissue में अलग-अलग type की होगी, और साथ साथ में जो है, इसी के ऊपर जो है, यह different types की epithelial cells है, वो क्या होती हैं, वो टिकी होती, वो क्या होती हैं, वो टिकी होती, ठीक है, यह तो इस्के साथ साथ जो जो कर। एफितियल आए, यह तिस्के साथ साथ तिस्टीब, इसада अपितियल justice बिदीाड चैले को बदारिय के तर इसतर्फिक कि साथाद। गिए अलगावमनल से यह आज को संप पर बहाबा-जामी पर दिज्बतियα बाम, and this is called as the simple squamous epithelium तो my dear student, आगे की video class में, आगे की session में हम लोग types of epithelium की बात करेंगे कि कितने types के epithelium tissue होते हैं कितने types के types of epithelial tissue को पढ़ेंगे ठीक, तो आज के इस class में हम लोग यहीं पर रोक रहे हैं क्योंकि one by one, line by line, यदि NCRT को आप पढ़ना चाहते हो confirm करना चाहते हो, तो थोड़ा सा time तो लगेगा लेकिन मैं आपको दावेत के साथ sure करना चाह रहा हूँ कि यदि एक बार आपने इस तरीके से NCRT को या biology को आपने line by line पढ़ लिया तो no doubt आपका जो concept है वो एकदम strong हो जाएगा और आगे चल करके आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत और परसानी नहीं होगी तो आज के लिए इतना ही thank you very much इसी तरह आप अपने पढ़ाई करते रहेए बाबाई